नमस्कार, मैं उच्छवल राय, एक बार फिर स्वागत है आपका रोजगार अपडेट्स में रोज की थरा आज भी हम बात करेंगे सरकारी नौक्रियों से जड़ी जानकारी के बारे में हम बात करने वाले हैं दो नौक्रियां, ITI Training Officer और Apprentice के पदो के बारे में पहले बात करते हैं मध्यप्रदेश Employees Selection Board में निकली ITI Training Officer के पदो की इनके लिए रजिस्ट्रेशन 9 अगस्ते शुरू हो गए हैं और अपलाय करने की आखरी तारीख 23 अगस्त 2014 है यह Vacancy Technical Education, Skill Development and Employment Department में निकली है इसके तहित ITI Training Officer यानि टीयो के 450 पदों पर योगे कैंडिडेट्स की निक्ति की जाएगी इसमें Education Qualification की बात की जाए तो कैंडिडेट के पास किसी मानिता प्राप्त यूनिवरस्टी से BE या BTEC की डिगरी होनी चाहिए इसके साथ ही संबंदित फिल्ड में डिपलोमा और ITI पास भी आविदन के लिए योगे हैं MP ESB की इन भरती प्रक्रिया के लिए एज लिमिट 18 से 40 साल तै की गई है इस भरती में आपको 32,800 से लेकर 1,3,600 तक सेलरी दे जाएगी इस भरती से जुड़ी अनि जानकारी और आविदन करने के लिए आप ओफिशल वेबसाइट ESB.MP.GOB.IN पर जा सकते हैं अब बात करते हैं दूसरी वेकैंसी के बारे में इंडियन ओयल कॉर्परेशन लिमिटेड ने अपरेंटिस के 400 पदों पर भरती नकाली है जिनमें ट्रेड अपरेंटिस, टेक्निशियन अपरेंटिस और ग्रेजूइट अपरेंटिस के हैं साल का रेगूलर डिप्लोमा जरूरी है इसी प्रकार ग्रेजूइट अपरेंटिस पत के लिए कम से कम 50 प्रतीशत मार्क्स के साथ ग्रेजूइशन किये उमीदवार अपलाय कर सकते हैं इस भरती में 18-24 साल कैंडिडेट अपलाय कर सकते हैं इसमें सेलेक्शन के लिए पहले ओलायन टेस्ट पास करना होगा उसके बाद डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन, फिर प्री इंगेजमेंट मेडिकल फिटनेस टेस्ट होगा इस भरती में सेलरी पत के मताबिक दी जाएं इसके बारे में जानकारी पाने के लिए आपको official website iocl.com पर दिया notice चेक करना होगा आज के लिए इतना ही हम फिल लोटेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ तब तक के लिए देखते रहें बंसल निउस डिजिटल यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वैल आइकन को दवाना ना पूले अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आप हमारे वाटसेप चैनल परसल निउस को फॉलो कर हर दिन लाइफ अपडेट्स भी आ सकते हैं